नमो नारायण जी, नमो नारायण जी, नमो नारायण जी। दोस्तों, बात करेंगे आज मकर संक्रांति के महापर्व के ऊपर। मकर संक्रांति एक ऐसा महापर्व है दोस्तों, जिस दिन दान पुण्य करने का सबसे बड़ा, पूरे साल में सबसे बड़ा महापुण्य का ये दिन माना जाता है। इस दिन अगर हम थोड़ा सा भी कुछ दान करते हैं तो उसका अनंत अनंत फल मिलता है, ऐसे हमारे बुजुर्ग और ऐसे हमारे शास्त्र कहते हैं। ये जो विशेष प्रकार से जो मकर संक्रांति का दिन ऐसा क्यों मनाते हैं, क्योंकि ज्योतिषीय गणना में सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं। मकर राशि किसकी होती है? शनिदेव जी की होती है। पिता पुत्र का संबंध है। तो यहाँ पर सूर्य जब मकर राशि के अंदर जाते हैं तो ये अपने आप में एक खुशी का पर्व मनाने का जैसा त्योहार होता है देवताओं में और ग्रहों में। और उसी के मुताबिक हम लोग ज्योतिषीय दृष्टिकोण से इसके अंदर दान पुण्य उपाय बताते हैं। जब सूर्य मकर राशि में आता है तो बारह राशियों के ऊपर अलग-अलग असर पड़ता है। हर राशि के ऊपर तकरीबन तकरीबन छह महीने का ये असर रहेगा। जैसे सूर्य एक राशि के अंदर लगभग एक महीना रहते हैं, इस प्रकार से अब मकर राशि से निकल के फिर एक महीना मकर में, फिर मकर के बाद कुंभ राशि में, फिर कुंभ के बाद मीन में, फिर मेष, फिर वृक, फिर मिथुन। तो जब मिथुन में जाएंगे तब ये छह महीने कंप्लीट हो जाएंगे। तो मेरा कहने का भाव यहाँ पर यह है कि छह महीने तक अब मैं आपको बारह राशियों में क्या-क्या असर रहेगा वो बताने जा रहा हूं। सबसे पहले दान पुण्य की बात कर लें। मकर राशि के दिन पतंग उड़ाना, आपको पता है राजस्थान में तो बहुत ज्यादा पतंग उड़ाई जाती है। देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरीके से इस दिन कोई अलग-अलग नाम से इस त्योहार को मनाते हैं। लेकिन मकर राशि का जब सूर्य आता है उस दिन से जब पौष की संक्रांति बोलते हैं, बारह प्रकार की संक्रांतियां होती हैं। बारह संक्रांति में सबसे बड़ी जो संक्रांति है वो क्या है? मकर संक्रांति है। मकर संक्रांति के अंदर अगर आपका जब सूर्य आता है तो सारे त्योहार, पूजा, सारे मतलब सारे काम शुरू हो जाते हैं इस दिन से। और इससे पहले का जो मास होता है ना, जो जो इससे पहले का जो मास रहता है पौष माह, इसके अंदर पिछले लगभग दिसंबर मिड से लेके पूरा जनवरी तक, लगभग मिड जनवरी तक कोई काम नहीं होते, शुभ काम नहीं होते। अब दोस्तों हम बात करेंगे कि आपको करना क्या क्या है। सबसे पहले मैं बताता हूं, जब सुबह आप उठेंगे तो आपने सबसे पहले उठते ही गंगा स्नान करना है। आप गंगा स्नान कैसे करेंगे? क्या गंगा जी में जाके करना चाहिए? तो अगर पॉसिबल है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आप घर में थोड़ा सा गंगा जल लेके एक साफ बाल्टी में डालेंगे, साफ बाल्टी में डाल के और उसमें ऊपर से साफ पानी डालेंगे। तो पहले गंगा, फिर से जल। जब गंगा जल आप पूरा डाल देंगे, पवित्र जल, कोई भी आपके घर में होली होली वाटर जिसे बोलते हैं, कोई आप गुरुद्वारा साहब का जल है, गंगा जी का जल है, यमुना जी का जल है, नदियों का जल है, आप अपनी बकेट में, बाल्टी में डालें, उसके बाद बाल्टी को भरें, उस जल से आप स्नान करें तो सबसे ज़्यादा आपको बड़ा पवित्र, बड़ा हल्का फील करेंगे, बड़ी आपकी एंजाइटी, डिप्रेशन सब खत्म हो जाएगा अगर इस दिन आप गंगा जल से स्नान करेंगे। दूसरी बात दोस्तों, इस दिन आपने दान पुण्य क्या करना है। गुड़ का दान बहुत अच्छा रहता है, चावल का दान बहुत अच्छा रहता है इस दिन। इस दिन ब्राह्मण अगर आपके घर में आकर खिचड़ी खा जाए तो सोने में सुहागा, उससे दान दक्षिणा दीजिए। आप घर में खिचड़ी खिलाएं बुला करके, साधु महात्मा आ जाएं उनकी सेवा कर दीजिए। इस दिन दोस्तों जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, मकर संक्रांति के दिन छोटे बच्चों को यदि आप सॉक्स बांटते हैं, जैसे कि शूज देते हैं, जैसे कि आप किताबें बांटते हैं, उनको कोई बुक्स की नीड है, बुक्स की नीड पूरी करते हैं, बहुत ही बड़ा दान है ये। मकर संक्रांति के दिन दोस्तों कोई भी अगर आप दान करेंगे तो वो क्या है, अनंत अनंत पुण्य फल देता है। इसके बाद इस दिन आपको बड़े सारे अलग-अलग उपाय हैं, छोटे-छोटे उपाय स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। आपने <clears throat> गंगा जल से स्नान हो गया, दान पुण्य में खिचड़ी का दान हो गया, चावल का दान हो गया, अनाजों का दान हो गया। और इसके अलावा इस दिन एक बहुत बड़ा महत्व है मकर संक्रांति के दिन चौदह प्रकार की चीजें बांटने का। चौदह, जैसे किसी को आपने सेब देने हैं तो चौदह सेब दे सकते हो, चौदह केले दे सकते हो, चौदह बर्तन दे सकते हो, चौदह आप कपड़े दान कर सकते हो। लेकिन इसको एक और भी तरीके से आप किया जा सकता है। अगर आपके पास थोड़ा पैसा अच्छा है, आप दान पुण्य में विश्वास रखते हैं, नारायण जी में विश्वास रखते हैं, तो आप ये उपाय जरूर करिएगा। क्या करना होगा, जैसे आपने चौदह केले ले लिए, चौदह आम ले लीजिए, चौदह आप मूली ले लीजिए, चौदह सेब ले लीजिए, अलग अलग प्रकार के फल सब्जियां भी चौदह चौदह पीस, जिसका एक एक डेढ़ डेढ़ किलो कुछ लगभग सामान हो जाए, क्योंकि एक एक पीस देने का तो कोई मतलब नहीं है ना, कोई एक आदमी एक फल से क्या करेगा। तो कम से कम चौदह चौदह आइटम आप चौदह प्रकार की, तो आप जैसे लड्डू ले सकते हैं एक एक किलो, तो वो चौदह किलो लड्डू ले लीजिए। आप चौदह आप बनाना ले लीजिए, एप्पल ले लीजिए, खीरा ले लीजिए, आप कुछ और कुछ सब्जियां, बड़ी सारी वेजिटेबल्स हैं वो ले लीजिए। यानी चौदह आइटम को चौदह बार रिपीट करके अगर आप दान करते हैं तो वो और भी ज्यादा सोने में सुहागा है। इस दिन आप छतरी का दान करें, हाय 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 क्या बात है, मजा आ जाएगा। शनिदेव तो प्रसन्न हो जाएंगे। जिनकी कुंडली में शनि का दोष है वो मकर संक्रांति के दिन छतरी का दान कर दें, बस आपका सारा कष्ट दूर हो गया। जिनकी कुंडली में शनि की महादशा, अंतर्दशा छठे आठवें बारहवें में चल रही हो, शनि की वजह से पीड़ा हो, नव ग्रहों की पीड़ा चल रही हो, इस दिन आप छाया पात्र का दान कर दो। तेल में चेहरा देख के, दांत देख के और हाथों के नाखून देख के दान कर दो।
पूरा मजा आ जाएगा। इतना बढ़िया उपाय है, इतना बढ़िया उपाय है, क्या बताऊं बात। सुबह उठ के मकर संक्रांति के दिन सबसे पहले माता पिता का आशीर्वाद ले लीजिए। अगर आपने माता पिता का आशीर्वाद ले लिया, उन्हें प्रणाम कर लिया, अगर आप विदेश में बैठे हो तो फोन पे बात कर लो, अगर आप कहीं दूर हैं, माता पिता से नहीं बात हो सकती तो आप फोन पे बात कर लो, वीडियो कॉल पे कर लो, उनकी ब्लेसिंग ले लो। गुरुजी अगर आपके कोई है, आपके गुरुजी संपर्क में है, गुरुजी कहीं रहते हैं, गुरु का आशीर्वाद ले लो। माता पिता गुरु का आशीर्वाद बहुत ज्यादा काम करता है, क्योंकि वो आपको ब्लेस करेंगे, आशीर्वाद देंगे, तो वो मल्टीपल आपको आशीर्वाद मिलता है। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। इसके बाद एक मैं बारह राशियों का फल बताऊंगा आपको और एक ऐसा उपाय बताऊंगा जो पूरा साल 2024 में करने से आपको सबसे ज्यादा लाभ मिलने वाले हैं। हाँ दोस्तों, मैं बात बताना भूल गया था, बीच में बता दूं कि मकर संक्रांति के दिन खास करके आपको क्या करना चाहिए, तर्पण करना चाहिए। तर्पण अगर आप अपने पितरों का करते हैं तो इस दिन तर्पण करना अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है। मकर संक्रांति के दिन तर्पण करना, ओम पितरेश्वराय नमः, ओम पितरेश्वराय नमः, या गायत्री मंत्र का जप करना, वो बहुत मजेदार उपाय है। क्योंकि वंश वृद्धि जिनके बच्चे नहीं हो रहे, जिनके बच्चे डिले हो रहे हैं, लेट हो रहे हैं, या जिनके पास वंश वृद्धि नहीं हो पा रही, पुत्र सुख नहीं है, वो लोग इस दिन मकर संक्रांति को पितृ देवताओं की पूजा करें, पितरों का आशीर्वाद ले लें। और दोस्तों और कुछ नहीं, अगर आप कुछ भी नहीं कर सकते तो कम से कम एक काम करिए, आप चौदह लोगों को चौदह चौदह रुपए, जैसे चौदह रुपए खुले लेके, फोर्टीन रुपीज खुले लेके चौदह लोगों में बांट दीजिए। वो भी अगर आप नहीं कर सकते तो कम से कम फोर्टीन सिक्के ले लीजिए, चौदह सिक्के लेके किसी जरूरतमंद इंसान को डोनेट कर दीजिए। इसके साथ दोस्तों हम बात करेंगे बारह राशियों में आपकी राशि के अंदर मकर का सूर्य क्या फल देने जा रहा है। सबसे पहले हम बात करेंगे मेष राशि के ऊपर। मेष राशि के अंदर जब हम बात करेंगे तो मेष राशि को पंचम भाव का स्वामी है, क्योंकि पंचमेश सूर्य है और सूर्य कहाँ गया, मकर राशि में, तो मकर में सूर्य क्या पीड़ित हो जाता है, यानी शत्रु राशि है। शनिदेव जी की शत्रु राशि में जब सूर्य जाता है तो थोड़ा पीड़ित हो जाता है, थोड़ा परेशानी मिलती है। तो मेष राशि वालों को संतान की तरफ से थोड़ी सी चिंता, थोड़ी परेशानियां, ये छह महीने लगभग इसका असर रहता है। जो नॉर्थ पोल साउथ पोल बोलते हैं ना, उत्तरायण और दक्षिणायन, तो अभी सूर्य जब उत्तरायण में आते हैं, सूर्य फिर दक्षिणायन में भी आते हैं, तो उत्तरायण और दक्षिणायन का भी चलिए फिर बाद, बाद में बताएंगे कि इसका भी एक अपने आप में बहुत बड़ा महत्व है। तो जब सूर्य मकर राशि में आते हैं दोस्तों, तो ये छह महीने तक इन राशियों के ऊपर असर रहता है। तो छह छह महीने का अर्थ हो गया कि अभी आपका जनवरी चल रहा है, तो जनवरी के बाद जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून के आसपास तक का आपका ये जून जुलाई के आसपास तक का ये लगभग छह महीने आपके ऊपर असर रहेगा। तो मेष राशि वालों को सबसे ज्यादा क्या करना है, मेष राशि के क्योंकि भाग्य टेंथ हाउस के अंदर आ रहा है, दसवें भाव में, और दसवां भाव किसका होता है? पिता का होता है, कैरियर का होता है, नौकरी का होता है। तो नो डाउट आपको यहाँ पर नौकरी मिलेगी, नौकरी में प्रमोशन भी दे सकते हैं, लेकिन थोड़ी बहुत क्योंकि पंचम भाव के स्वामी हैं और शत्रु राशि में जाके पीड़ित हो रहे हैं, तो यहाँ पर संतान की तरफ से चिंता, आंखों की परेशानियां, एजुकेशन में रुकावट, थोड़ा सा आपको ये डिस्टर्ब करेंगे। बात करेंगे दोस्तों वृषभ राशि के ऊपर। वृषभ राशि के अंदर अगर आप ध्यान से समझेंगे तो सूर्य मकर राशि में जा रहे हैं और वृषभ राशि के अंदर सूर्य जब मकर में जाएंगे तो कहां पर, भाग्य भाव के अंदर। भाग्य भाव यानी आपका आ, किस्मत का भाव, लक का भाव। और दूसरी बात है मकर वृषभ राशि वालों को, वृषभ राशि वालों को ये चौथे भाव से संबंध रखता है, क्योंकि फोर्थ हाउस का स्वामी कौन हुआ? वृषभ लगन के अंदर सूर्य हुआ। तो चौथा घर है प्रॉपर्टी का, मदर का, माता का, दबे हुए खजाने का, लॉटरी का, अनएक्सपेक्टेड मनी का। तो चौथे घर में जो शेयर मार्केट वाले लोग, जो शेयर मार्केट में काम करते हैं, जो वृषभ राशि वाले लोग, उन्हें थोड़ा सावधान रहना चाहिए। आपको थोड़ा बहुत आपको शेयर मार्केट में लॉस होने की संभावना रहेगी, प्रॉपर्टी में थोड़ा सेल परचेज में थोड़ी परेशानियां आ सकती हैं। और इसके साथ ही सूर्य भाग्य भाव में कहीं ना कहीं लक को वृद्धि दे रहे हैं। अगर फॉरेन का कोई काम आपका प्लानिंग में चल रहा है, विदेश का कोई अगर आपका काम प्लानिंग में चल रहा है, तो उम्मीद है कि वो काम आपका सिरे चढ़ जाएगा। तो काफी हद तक आपको सूर्य की उपासना करनी चाहिए, सूर्य को जल देना चाहिए, थोड़ा सा एक लोटे में, तांबे के लोटे में जैसे थोड़ा गुड़ डाल के, थोड़े चावल के दाने डाल के आप सूर्य को जल देंगे तो बहुत आनंद आएगा आपको। तो दोस्तों इसी के साथ हम बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों को सबसे ज्यादा सावधान हो जाना चाहिए। मिथुन राशि के कुंडली में सूर्य अष्टम भाव में आएंगे। मिथुन राशि से जब आप काउंट करेंगे तो अष्टम भाव में सूर्य और मिथुन मिथुन करक सिंह यानी तृतीय भाव के मालिक हो गए। तो तृतीय भाव किसका होता है? भाई बहनों का, छोटे भाई बहनों का, पार्टनरशिप का, दोस्तों का, फ्रेंड्स का, पार्टनरशिप का। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा आपको संभल के रहना पड़ेगा। किस चीज में? पार्टनरशिप में रिश्ते ना खराब हो जाएं आपके, क्योंकि सूर्य मकर राशि में है, शत्रु राशि में और ऊपर से आठवें में है, तो आपकी तो कुंडली में तीसरे भाव का लॉर्ड जब अष्टम में है तो आपको पार्टनर की तरफ से चिंता, परेशानी, साझेदारी में दिक्कतें, थोड़ा सा आपका ऐसे खर्चे भी थोड़े ज्यादा बढ़ जाएंगे और एक्सीडेंट से संभल के रहिए। चोट, परेशानी, दो पहिया वाहन अगर आप चलाते हैं तो बिल्कुल संभल के रहिए। दो पहिया वाहन में चोट के, एक्सीडेंट के फुल बटा फुल चांसेस है आपको। उपाय के तौर पे दोस्तों आप क्या करेंगे, मिथुन राशि वाले लोग, आपने गुड़ का दान एवरी संडे कुछ ना कुछ रविवार के दिन आपने श्रद्धा अनुसार एक किलो दो किलो गुड़ आपने गौशाला में डालना है, इसी से आपका कल्याण हो जाएगा।
दोस्तों बात करेंगे इसके बाद कर्क राशि की। कर्क राशि में दोस्तों सूर्य सेकंड हाउस का स्वामी होता है और आपकी कुंडली में सूर्य सप्तम भाव में यानी कि वैवाहिक जीवन में, मैरिज लाइफ पार्टनर में, सेवंथ हाउस में जब सूर्य जाता है तो सूर्य की सबसे पहली बात तो दृष्टि लगन पे पड़ती है। और कर्क लगन की कुंडली में वैसे भी थोड़ी अनस्टेबिलिटी ज्यादा रहती है, मैं हमेशा बोलता हूं जैसा कि सप्तम भाव का सूर्य आपकी जो वैवाहिक जीवन है कर्क राशि वालों की, उनको मैरिज लाइफ में थोड़ा बहुत संभल के चलना पड़ेगा। रिश्ता अगर आपका होने वाला है तो जिससे बातचीत चल रही है रिश्ते की, इंगेजमेंट की, वहां आप वाणी संयम रखें, वहां रिश्ता खराब हो सकते हैं। नई नई शादी हुई है, अगर अभी अभी आप कोई प्लान कर रहे हैं बाहर जर्नी का, घूमने का, तो थोड़ा अलर्ट रहिए, रिश्ते खराब होने के चांसेस हैं। वैवाहिक जीवन के अलावा अगर आप नया व्यवसाय शुरू करने जा रहे हैं तो भी थोड़ा सा आपको अभी छह महीने ज्यादा अलर्ट और ज्यादा समझदारी से चलना चाहिए। कर्क राशि वालों को सूर्य सप्तम भाव में थोड़ा ज्यादा अच्छा फल नहीं देगा दोस्तों, क्योंकि सप्तम भाव का सूर्य वैवाहिक जीवन को वैसे भी डिस्टर्ब करता है, ऊपर से सूर्य मकर राशि में सप्तम भाव में आ गया तो आपके लिए ठीक नहीं है। उपाय के तौर पे आपने चावल और गुड़ दोनों मिला करके गौशाला में धर्म स्थान पे एवरी संडे आप डोनेट करेंगे तो आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छा फल रहेगा। दोस्तों बात करेंगे सिंह राशि वालों की। सिंह राशि ध्यान से समझ लीजिए, सिंह राशि, सिंह राशि का स्वामी कौन हुआ? सूर्य हुआ। और सिंह राशि की कुंडली के अंदर सूर्य कहाँ चला गया? छठे भाव में। छठे भाव में दोस्तों सूर्य रोग ऋण शत्रु का स्थान है। वैसे छठे घर का सूर्य शत्रु हंता होता है। आपकी जो दुश्मनियां, जो झगड़े चल रहे थे, जो आपकी प्रॉब्लम्स चल रही थी, वो सारे की सारी शांत हो जाएंगी। छठा सूर्य दुश्मन को एकदम खत्म कर देगा, हिला देगा और आपका प्रभाव इतना बढ़ जाएगा, क्योंकि सिंह राशि वालों का सूर्य स्वामी है तो प्रभाव बढ़ाएगा शत्रुओं पे। लेकिन दोस्तों आपका स्वास्थ्य है, आपका बीपी, आपको सिर दर्द, एंजाइटी, इवन माइग्रेन की प्रॉब्लम्स, क्योंकि लगन का कारक सूर्य छठे भाव में मकर राशि में जा रहा है। तो आपको क्या करना चाहिए? आपको उपाय के तौर पर गंगा जल से 40 दिन लगातार स्नान करें। एक बाल्टी में थोड़ा गंगा जल डालना है, गंगा जल डाल के उसमें ऊपर से आपने पानी भरना है, गर्म ठंडा जैसा आपको पसंद है। साफ होनी चाहिए बाल्टी, ऐसा नहीं कि किसी ने कुछ उसमें गंदा किया हो। साफ बाल्टी में गंगा जल डाल के रोज स्नान करिए 40 दिन तक, तो आपका, क्योंकि मेजर बात यह भी है कि आपका लग्नेश है तो आपको एक्सीडेंटल से भी बचना चाहिए। और दूसरी बात है पैसे का व्यवहार जब आप किसी को उधार देने वाले हैं तो आप थोड़ा छह महीने के लिए सोच समझ के डील करें, या कागज पत्तर लेन देन बिल्कुल अच्छे से कर लीजिएगा।
दोस्तों, इसी के साथ हम बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि का स्वामी कौन है? लग्नेश कन्या राशि का स्वामी हुआ बुध। और कन्या राशि के अंदर सूर्य कहाँ बैठे हुए हैं? पंचम भाव में आ गए हैं। और कन्या राशि के अंदर आप देखेंगे सूर्य बारहवें घर के स्वामी है। बारहवां घर किसका है? कोर्ट कचहरी, लिटिगेशन, झगड़े, इन सब चीजों का। तो लगभग छह महीने कन्या राशि वालों को लिटिगेशन और कोर्ट कचहरी और झगड़े और किसी के साथ में ज्यादा विवाद करना अच्छा नहीं है आपके लिए। दूसरी बात, शांति से अपना काम करेंगे तो आप बहुत जंग जीत जाएंगे। अगर आप अपनी बात को प्राइवेट से आप पब्लिकली करेंगे तो आपको परेशानियां ज्यादा आएंगी। प्राइवेसी रखें, मन को शांत रखें। और पंचम भाव में यानी आपकी जो बच्चे हैं, आपकी जो संतान हैं, उनके विदेश जाने के चांसेस हैं। थोड़ा बहुत आपके बच्चों की तरफ से भी आपको टेंशनें मिल सकती हैं। इसके लिए उपाय, वैसे पंचम भाव लव का भी होता है, आपके नया रिश्ता जुड़ रहा है किसी से, आपकी, आम, आपका डिसीजन मेकिंग का भी होता है, आपका संतान एजुकेशन का भी होता है। जो विद्यार्थी हैं उनकी एजुकेशन में भी थोड़ी प्रॉब्लम्स दे सकते हैं, क्योंकि सूर्य मकर राशि में, शत्रु राशि में पीड़ित है यहाँ पे, और कहाँ है? पंचम भाव में है। तो कन्या राशि वालों के लिए जो उपाय मैं बताऊंगा, पांच किलो गुड़ हर महीने यदि आप श्रद्धा है तो आप जरूर जरूर गौशाला में दान करके आए। इसके अलावा पंचम भाव में जब शनि है, सूर्य है, शत्रु से पीड़ित हैं, तो आप क्या करेंगे, गुड़ का दान गौशाला में एवरी संडे डोनेट करेंगे श्रद्धा अनुसार, तो भी आपको और ज्यादा अच्छा फल मिलेगा। दोस्तों, बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि का स्वामी कौन हुआ? शुक्र हुआ। और तुला राशि के अंदर आपका सूर्य फोर्थ हाउस में माता के स्थान पर, आपके प्रॉपर्टी के स्थान पर बैठे हुए हैं। सूर्य ग्यारहवें घर के मालिक हैं तुला राशि वालों की लगन में और तुला राशि वालों को। जब ग्यारहवें घर का स्वामी सूर्य है और बैठे हुए फोर्थ हाउस में है, तो मुझे ऐसा लगता है, मेरा जो अभी तक का अनुभव है, ग्यारह का मालिक सूर्य फोर्थ हाउस में, पहली बात तो कोई लॉटरी भी लग सकती है, कोई अनएक्सपेक्टेड मनी, धन दौलत भी मिल सकती है, क्योंकि और आपकी कोई जमीन से संबंधित अगर कोई लिटिगेशन चल रही थी उसमें कामयाबी के भी चांसेस हैं। तो एक तरफ तो सूर्य ग्यारहवें घर के मालिक होकर लाभ देने वाले हैं आपको बड़ा, लेकिन इधर सूर्य पीड़ित है, चौथे घर में बैठे हुए हैं, तो यानी आपको चौथे घर के जो फल है उनमें डिस्टर्बेंस आएगी। तो चौथे भाव का फल यानी आपको थोड़ा सा आ, माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। लंबी जर्नी अगर आप करने वाले हैं तो थोड़ा सा आपको सावधान रहना चाहिए। अगर आप विदेश यात्रा करने की प्लानिंग चल रही है तो थोड़ा सा छह महीने के लिए पोस्टपोन कर दीजिए, ज्यादा अच्छा रहेगा।
उपाय के तौर पे आपने सबसे पहले बड़ों का आशीर्वाद लेना है। बड़ों के आशीर्वाद के साथ साथ तुला राशि वालों को सफ़ेद वस्तुएं गरीब लोगों में जरूरतमंद में डोनेट करनी है। दोस्तों, बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वाले जो लोग हैं इनका स्वामी मंगल होता है और वृश्चिक राशि वालों की कुंडली में सूर्य जो है वो दसम भाव के मालिक हैं। दसम भाव बिजनेस, कारोबार, पिता, टेंथ हाउस के लॉर्ड है। तो टेंथ हाउस का स्वामी सूर्य आपकी कुंडली में तीसरे घर में बैठे हुए हैं। तो तीसरा घर किसका है? भाई बहनों का है, पार्टनर्स का है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको पार्टनर के साथ में भी अपनी समझदारी रखनी है और वैसे दसवें घर का फल भी थोड़ा डिस्टर्ब होगा। सूर्य जब पीड़ित होता है, ज्यादातर लोगों को, कुछ राशियों को छोड़ के ज्यादातर लोगों को परेशानियां मिलती हैं। तो यहाँ पर एक बात बता दें कि आपको पार्टनरशिप करने से बचनी है। नई पार्टनरशिप, नया ज्वाइंट वेंचर करने जा रहे हैं, नया कोई आप ज्वाइंट वेंचर कर रहे हैं किसी ग्रुप के साथ, किसी बड़ी एमएनसी के साथ, कोई विदेश में किसी के साथ जुड़ाव करने जा रहे हैं, कोई नए एग्रीमेंट करने जा रहे हैं, तो आप सोच समझ के चलिए। अगर भाई बहनों की कोई प्रॉपर्टियां अलग हो रही है तो अभी छह महीने के लिए पोस्टपोन करिए। ग्यारहवें घर के लोड हैं तो आप अपनी इनकम को बढ़ाने पे मेहनत करिए। रोजाना सूर्य को जल दें और ओम सूर्याय नमः का आप बीज मंत्र का जाप करें या ओम घृणी सूर्याय नमः का भी जाप करेंगे तो भी बहुत अच्छा रहेगा। दोस्तों, बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि का स्वामी गुरु है और धनु राशि के अंदर सूर्य अगर आपके धनु लगन से देखेंगे तो सेकंड हाउस में बैठे हुए हैं, भाग्य भाव के मालिक हैं। भाग्य भाव, luck house, foreign travel, foreign travel के लिए ईयर बहुत अच्छा है, फॉरेन के लिए आप प्लानिंग कर सकते हैं। सेकंड हाउस में सूर्य है तो थोड़ा सा पैसे का लेन देन सोच समझ के करें। आंखों का दर्द, सिर दर्द, माइग्रेन की परेशानियां आपको आ सकती हैं। लेकिन इस साल आपको संतान से संबंधित गुड न्यूज मिलने के भी चांसेस हैं। ये छह महीने, क्योंकि मैं बताता हूं हमेशा कि, कि सूर्य हमेशा जब भी मकर राशि में आता है तो छह महीने उत्तरायण और दक्षिणायन की वजह से छह महीने तक सूर्य का असर रहेगा, नॉर्थ पोल साउथ पोल की वजह से। तो आपको यहाँ पर संतान की तरफ से कुछ कामयाबी, कुछ खुशियां भी मिलेंगी और आपका फॉरेन से संबंधित कोई प्लानिंग कर रहे हैं तो उसमें बहुत अच्छा रहेगा। भक्ति भावना भी बढ़ेगी, मान सम्मान भी बढ़ेगा, लेकिन थोड़ा सा रुपए का लेन देन सावधानी से करें, थोड़ा कष्ट आ सकता है। बैंक के साथ लोन अगर आप लेने जा रहे हैं तो थोड़ा सोच समझ के कागज पत्तर ध्यान से लीजिए, कोई फ्रॉड ना हो जाए आपके साथ में। दोस्तों, बात करेंगे हम मकर राशि की। मकर राशि का स्वामी शनि है और मकर राशि के अंदर ही अभी सूर्य प्रवेश कर रहे हैं। मकर राशि में लगन में सूर्य है और कुंभ के अंदर शनि चल रहे हैं। वैसे दोस्तों, क्योंकि मकर राशि वालों को साढ़सती भी चल रही है और ऊपर से सूर्य महाराज अभी लगन में आए हैं, तो लगभग एक महीना तो आपको थोड़ा सा ये परेशानियां ज्यादा भी रह सकती हैं। क्योंकि वैसे मेष राशि के मकर और कुंभ राशि में सूर्य शत्रु हैं। तो सूर्य जब आपके लगन में आ गए हैं तो एक तरफ तो इसके उच्च के फल भी मिलते हैं, एक तरफ परेशानियां भी मिलती हैं। पर ज्यादातर केस में जब शत्रु राशि में कोई ग्रह आता है तो पीड़ा मिलती है, ज्यादातर पीड़ा मिलने की संभावना होती है। तो आपकी कुंडली में सूर्य जब लगन में आए तो आपका स्वास्थ्य से संबंधित, जैसे कि आपको बैकबोन की प्रॉब्लम, पैरों में दर्द, सिर दर्द की परेशानियां, हेल्थ इश्यूज आपको क्रिएट करेंगे लगन के सूर्य। इसके अलावा आपको वाणी दोष रहेगा। वाणी दोष का अर्थ समझते हैं, वाणी दोष होना, किसी के साथ में आपका व्यवहार गलत हो जाना, और ऊपर से आपकी राशि के अंदर मकर राशि में सूर्य अष्टम के कारक है, तो एक्सीडेंटल जोन आपका पक्का है, तो आपको बहुत ही संभल के संभल के चलना पड़ेगा। लगभग छह महीने आपको एक्सीडेंट से, चोट से, बीमारियों से सावधान रहे। और दान पुण्य के तौर पे आपने तांबे के लोटे में गेहूं भर के और गुड़ रख के साथ में मंदिर में दान करना है। ये और ये आपने कम से कम हर महीने एक बार जरूर दान करना है, संडे के दिन करना है। बात करेंगे दोस्तों कुंभ राशि की। कुंभ राशि का स्वामी कौन हुआ? शनि हुआ। और कुंभ राशि के अंदर आप ध्यान से समझेंगे तो सूर्य बारहवें घर में मकर राशि में आए हैं। और वैसे कुंभ राशि में क्या है, शनि चल रहे हैं अभी ढाई साल से। तो यहां पर अगर हम देखने जाएं तो सूर्य का बारहवें घर में, कुंभ राशि वालों को बारहवें घर का सूर्य है, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कुंभ राशि को पत्नी से संबंधित पीड़ा का थोड़ा कारण बन सकता है। सप्तमेश कुंभ राशि में कुंभ मकर, कुंभ मीन मेष वृख मिथुन करक सिंह, यस बिल्कुल आपको पत्नी स्वास्थ्य, पत्नी का स्वास्थ्य में सावधानी रखें। और आपको ससुराल से संबंधित जो आपके साले साहब हैं, ससुर जी हैं, उनकी तरफ से भी थोड़ी चिंता परेशानियां मिल सकती हैं। थोड़ा सा आपको शेयर मार्केट के काम करते हैं तो पैसा डूबने का बहुत ज्यादा चांसेस है, कोई बड़ा लॉस ना हो जाए। कंस्ट्रक्शन का अगर आप काम करते हैं तो भी समझ के चलें, ध्यान से चलें, आपको यहाँ पर भी कोर्ट कचहरी लिटिगेशन का सामना करना पड़ सकता है। उपाय के तौर पे हर शनिवार छाया पात्र का दान करें। स्टील की कटोरी में तेल भर के, चेहरा देख के, दांत देख के, हाथों के नील्स देख के आप छाया पात्र का दान करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो दोस्तों इसी के साथ हम बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि का स्वामी हुआ गुरु बृहस्पति और मीन राशि वालों की कुंडली में छठे घर का स्वामी है सूर्य और ग्यारहवें घर में सूर्य आए हैं, यानी जो आपने धन जोड़ के रखा हुआ था, जो बैंक बैंक में पैसा जोड़ा हुआ था, उसमें कोई फ्रॉड ना हो जाए, कोई आपके साथ ऑनलाइन चीटिंग ना हो जाए, कोई आपका जो बड़ा भाई है या परिवार के अंदर जो कजन ब्रदर है, बड़े भाई है, उनसे कोई प्रॉपर्टी का बंटवारा होता है तो अभी छह महीने के लिए पोस्टपोन करिए, नहीं तो आपके साथ धोखा या धक्का होने के चांसेस ज्यादा रहेंगे।
दूसरी बात, सूर्य ग्यारहवें घर में है, मकर राशि में है, तो ग्यारहवें घर में वैसे तो सभी ग्रह अच्छा ही फल देते हैं। तो ये भी एक बात है कहीं ना कहीं कि आपको कहीं से कोई रुका हुआ धन मिल सकता है, या पुराना पैसा आपका डूबा हुआ था उसमें अगर आप कोशिश करेंगे तो वो भी रुपया आने के भी चांसेस हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ ही इस पूरे कार्यक्रम को समाप्त करते हैं और जल्दी ही मिलते हैं दूसरी नई वीडियो में। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक जरूर करिएगा और जुड़े रहिए नारायण जी के साथ में। और नारायण जी को आप गूगल पर, फेसबुक पर, इंस्टा पर और यूट्यूब पर आप Narayan Astro India के नाम से आप हमें फॉलो कर सकते हैं। आज्ञा दीजिए। नमो नारायण जी, नमो नारायण जी, नमो नारायण जी।